आज मैं आपको explain करने वाला हूँ 1988 की मूवी Big इस मूवी में 13 साल का एक बच्चा चाहता है कि वो बड़ा बन जाए और दूसरे दिन वो बड़ा बन भी जाता है वो directly 30 साल का हो जाता है उसके लाइफ में फिर क्या क्या होता है यह इस मूवी की storyline है टॉम हैंग जैसे बहुत ही अच्छे actors इस मूवी में है मूवी स्टार्ट होती है और हमें हमारे मूवी का lead character दिखता है 13 साल का जोश अपने computer पे game खेल रहा होता है उसे computer में बहुत सारा interest होता है थोड़ी देर बाद वो बाहर खेलने जाता है उसका एक best friend होता है Billy उसके साथ वो खेलता है खेलने के बाद वो hangout कर रहे होते है लड़कियों के बारे में बात कर रहे होते है तब ही Cynthia Josh को देख कर हसती है Billy उसे बोलता है कि तुम उसे अच्छे लगते हो Josh को भी वो पसन आती है तो उसे बहुत ही अच्छा लग रहा होता है फिर वो दोनों घर आ जाते है वो जब घर आते है तो उसके parents उसकी room में उसके sister को shift कर देते है उसकी एक छोटी सी sister होती है उसकी crib वो वहाँ उसके room में shift कर देते है उसी ही अच्छा नहीं लगता पर इसके against वो कुछ भी नहीं कर पाता फिर next scene में हमें Billy दिखाया गया है Billy के घर में हमेशा जगड़ी चलते रहते है Billy एक अच्छा लड़का होता है जो अपने family को help करता है रात में जब Josh और Billy दोनों सोने को जाते है तो अपने walkie-talkie में वो बात करते है Josh की mother उसे walkie-talkie बन करने को बोलती है Billy और Josh की उस walkie-talkie पर बात होती है और Billy Josh को बोलता है कि Cynthia तुमें भी पसंद करती है वो पहले जिस लड़के को पसंद करती थी उनकी अब fight हो चुकी है तो इसलिए तुम्हारा अब chance है इस दिन उनके शेहर में roller coaster आई हुई होती है Josh के parents उसे फिर वहाँ लेकर जाते है वहाँ उसे Cynthia भी दिखती है Cynthia एक ride पर जाने वाली होती है तो Josh भी वहाँ जाना चाता है वो उसके parents से पैसे लेता है और उन्हें जाने के लिए बोलता है वो वहाँ जाकर वहाँ खड़ा हो जाता है Cynthia भी उसे बात करने लग जाती है Cynthia उसे पूछती है कि क्या तुम इस ride पर पहले गए हो तो वो बोलता है कि हाँ मैं यहाँ पहले गए हूँ वो डर रही होती है फिर एक लड़का Cynthia के यहाँ आकर वहाँ खड़ा हो जाता है एक्चुल में Cynthia उसके साथ डेट पर आई हुई होती है इस ride के लिए लाइन होती है वहाँ फिर वो Josh को आगे कर देते है Cynthia Josh के साथ नहीं आने वाली होती ride का जो supervisor होता है वो बोलता है कि तुम्हेरी height बहुत ही कम है तुम्हें यह ride नहीं कर सकते है उसे बहुत ही stupid feel होता है फिर वो वहाँ से चला जाता है उसके पास ride के लिए जो पैसे होते है वो तो होते ही है तो इसलिए वो वह घुमता है वहाँ गुम्दे गुम्दे वो एक गेम की मशिन पर आ जाता है यह एक Zoloft मशिन होती है यह जालो नहीं हो रही होती तो Josh उसे धक्का देता है उसमें पैसे डालता है और यह जो गेम होता है उसमें उसे पुछा जाता है कि तुम एक विश मांग सकते हो फिर वो विश करता है कि वो बड़ा बन जाए थोड़ी देर बाद उसे एक कार्ट मिलता है और उस कार्ट में लिखा होता है कि तुमारी विश ग्रांट हो चुकी है इसे यह मशिन बहुत ही अजीब लग रही होती है जब वो देखता है तब उसका प्लग जो होता है वो ओनी नहीं होता फिर वो वहाँ से भाग जाता है आत में हमें एक जोर का तुफान आया हुआ दिखता है जब सुबा होती है तो नीचे से जौश की मदर उसे उठाती है जोश जाकता है और बातरूम में जाता है बातरूम में जाकर देखता है तो वो बड़ा हो चुका होता है उसे बिलीव नहीं होता अपने आईस को फिर से वाश करता है और देखता है पर वो अब सचमूच में बड़ा हो चुका है उसके height बड़ी हो चुकी होती है, उसके चाती पर hairs होती है और वो बहुत याश्य चकित हो जाता है वो भाग कर अपनी room में जाता है वो कपड़े पहनने के कोशिश करता है पर उसके अपने old कपड़े अब उससे नहीं आते वो उसके pan में एक card देखता है उसमें लिखा होता है कि तुमारी visa grant हो चुकी है फिर वो अपने father के sweatshirt में घर से निकल जाता है उसके mother को मालूम नहीं होने देता फिर वो उस जगा जाता है जिस जगा वो कल रात था पर अब वहाँ कुछ भी नहीं होता वो फिर जब घर जाता है तो अपनी mother के सामने आता है उसकी mother को लगता है कि कोई उसके घर में अचानक से घुच गया है क्योंकि आप Josh बड़ा हो चुका है तो वो उसे पैचानती नहीं Josh उसे समझाने की कोशिश करता है Josh उसे बोलता है कि तुम मुझे कुछ भी पूछ सकती हो मैं Josh की बारे में सब जानता हूँ उसकी mother बहुत ही डर जाती है वो बोलता है कि मेरे भम पर एक बत माग भी है वो अपनी पैच निकालता है तो और भी उसकी mother डर जाती है और पुलिस को कॉल करती है Josh वहाँ से डर कर भाग जाता है फिर वो भाग करके directly school आ जाता है बिली खेल रहा होता है बिली जब break पर आता है तो वो उससे बात करना जाता है बिली बहुत ही डर जाता है उसे लगता है कि ये stranger मुझे क्यों बात कर रहा है फिर Josh उसे समझाने की कोशिश करता है वो समझ नहीं रहा होता Josh फिर उनका जो private song होता है वो sing करने लग जाता है फिर बिली को विश्वास हो जाता है बिली फिर Josh के लिए कुछ कपड़े लेकर आता है उसका जो सामान होता है वो एक बैग में भर कर वो इसके लिए लेकर आता है वो उसे बोलता है कि अब हमें चलना चाहिए वो हमें फिर बेस्टॉप पे दिखाए गए है बिली उसे अपने पैरेंट्स के कुछ पैसे देता है वो दोनों फिर अब नियू यॉक जाने वाले होते है ये जो फेर थी जो उनकी सिटी में आई थी वो अब नियू यॉक में होती है जोस एक्चुली नियू यॉक के बाहर रहता है तो ये जो फेर होती है वो नियू यॉक में होने वाले होती है अब जोस और बिली नियू यॉक में जाकर इस फेर को ढूंडने वाले होते हैं और उस जोलाफ मशीन को वहाँ ढूंडने वाले होते हैं और फिर वो उस जोलाफ मशीन को ढूंड कर सब ठीक करने वाले होते हैं जब वो दोनों न्यूयोक आते हैं तब उन्हें वहाँ का environment कुछ अच्छा नहीं लगता उन्हें वहाँ ड्रगिस मिलते हैं कुछ prostitute भी वहाँ मिलती है एक बहुत ही third class hotel में बिली और जोज जाते हैं उनके पास उतने पैसे नहीं होते तो बिली उससे बोलता है कि तुम्हें यही रहना पड़ेगा यह जो hotel होता है इसमें violence की आवाजे आती रहती है gunshots, वेगरा सब यहाँ सुनाई देता है बिली वहाँ से जा रहा होता है तो जोज उससे पुछता है तो तुम क्या जा रहे हो बिली वहाँ से जाता है क्योंकि उसे 10 बचे के पहले घर जाना होता है वो जॉश को वान करकर जाता है कि तुम अपना खैल रखो जॉश फिर रो रो कर सो जाता है नेक्स दिन जॉश और बिली ये दोनों एक आर्केल शॉप्स विजिट कर रहे होते है वो बहुत सारे आर्केल शॉप्स विजिट करते है और ढूनते है कि वो जोलॉप मशीन वहाँ है या नहीं फिर उनका प्लान होता है कि वो सिटी के जो भी फेर्स होते है उनकी लिस्ट लेंगे तो इसलिए वो एक ओफिस में जाते है वहाँ कि जो लेडी होती है वो उने बोलती है तो मैं इसके लिए एक फॉर्म फिल करना होगा वो बोलती है कि वेटिंग पेरेट फोर विक्स का होता है जोज बहुत ही डर जाता है वो बिली से बोलता है कि मैं इतने फोर विक्स क्या करूंगा बिली उसे बोलता है कि तुम कुछ भी जॉब वगरा कर सकते हो फिर वो दोने एक आइस्क्रीम पार्लर में आते हैं और न्यूस पेपर में देख रहे होते हैं कि कहा जॉब वगरा है बिली उसे एक कॉंपेटर्स का जॉब पताता है Josh को competitors के बारे में बहुत कुछ पता होता है तो इसलिए वो ये job कर सकता है ये जो job होता है ये एक toys shop में होता है Macmillan Toys इस company का name होता है Billy जब interview में जाता है तो interview लेने वाला उसे बोलता है कि तुम्हें 4 साल का experience है वो बहुत impressed हो जाता है फिर Billy को वो job मिल जाती है इस interview के scene में ही हमें Susan दिखाई गई है Susan वहां marketing में काम करती है Susan की secretary अच्छे से काम नहीं कर रही होती इसलिए वो उस interviewer के सामने आती है और बोलती है कि तुम्हें मुझे अच्छी सी secretary देनी चाहिए उसके office में एक co-worker को बच्चा होने वाला होता है उसके लिए सब celebration कर रहे होते है पर Susan उसमें भी शामिल नहीं होती जब वो अपने office में आकर बैठती है तो testing के लिए उसे एक doll दी जाती है वो उस dog को भी fake देती है वो उस doll को भी fake देती है वो बहुत ही irritated होती है उसके job से वो थोड़ी भी खुश नहीं होती next scene में हमें दिखाए गया है कि Josh अब computers पे है वो बहुत ही fast काम कर रहा होता है तो उसका co-worker उसे बोलता है कि तुम्हें इतना fast काम नहीं करना चाहिए तुम अगर बहुत ज़्यादा काम करोगे तो हमारी job भी जा सकती है Susan का boyfriend होता है Paul वो भी marketing में होता है Susan on Paul ने एक पूरी toys की line ही create की होती है पर वो line drop हो जाती है क्योंकि उनके sales उतने अच्छे नहीं आ रहे होते Susan परिशान होके Paul से मिलने आती है Paul को उससे इतना ज़्यादा फरक नहीं पढ़ रहा होता Nick scene में Josh अपनी मदर को call करता है अपनी मदर को call करकर वो बोलता है कि तुमारा बच्चा ठीक है वो जल से जल घर आ जाएगा उसकी मदर डर जाती है और बोलती है कि उसे कुछ भी मत करो अगर तुमने उसे कुछ किया तो तुम तुमारी पूरी जिन्दगी पच्चता होगे उसकी मदर उसे एक प्रूफ मांगती है कि Josh अच्चा है ठीक है फिर Josh उसे पुछता है कि तुम ऐसी कुछ चीज बताओ कि सिर्फ Josh को ही पताओ फिर वो उसे बोलती है कि मैं वो जब छोटा बच्चा था तो उसे एक लोरी सुनाती थी उसका नाम मुझे बताओ फिर Josh उसे सिंग करकर बताता है उसकी मदर रोने लग जाती है नेक सीन में सुजन, पॉल और कमपनी का हेड़ जो होता है मैक मिलन वो सब रस्ते से जा रहे होते सुजन और पॉल उसे सब स्टाटिस्टिक समझा रहे होते और फिर वो Josh से टकरा जाते Josh बहुत ही जल्दी में होता है क्योंकि उसे जल से जल काम खतम करना होता है तो उसके बॉस मैक मिलन उससे बहुत ही इंप्रेस हो जाते है के लिए भॉर्चन होती है फिर वो अपने फ्रेंड के साथ बैंक आता है बैंक में लेड़ी उसे पुछती है कि तुम्हें ये कैसे चाहिए तो बिली और वो डिसकस करते हैं और सब एक एक डॉलर्स में वो सब पैसे लेते हैं वो बहुत ही खुश होते हैं और पुरे दीन भ मोटर का एक ढोंग लेता है और अपने फादर से पुछता है कि हम एक सर्वे कर रहे हैं तो अगर आपके बच्चों को रात में कुछ पेट वेगरा दुखे तो आप क्या देंगे उसके फादर उसे मेडिसीन का नाम बताते हैं जोश फिर वो लेकर सो जाता है नेक्स दिन जोश सिठी में घुम रहा होता है तो एक टौई की शॉप में जाता है वो सब टॉइस से खेलने लग जाता है वहाँ वो अपने बॉस मिगमिलन से टकरा जाता है वो दोनों एक टॉइक के बारे में बात करते हैं जोश तो अंदर से 13 साल का लड़का ही है इसलिए उसे टॉ पियानों से खेलने लग जाता है और उसे वो पियानों बजाना अच्छा लगता है तो वो उसे बचाने लगता है उसके बॉस भी उस पियानों को जानते हैं कैसे प्ले करना है तो वो दोनों एक ट्यूम प्ले करते हैं सारे लोग उनके आसपास खड़े हो जाते हैं और वो द उसको बहुत ही अच्छी लगती है जौश की इंसाइड तो इसलिए उसे प्रमोशन मिल जाता है फिर बिली जौश के आफिस में आता है जौश उसे बोलता है कि यह बहुत सारे टॉइज है इन टॉइज से मैं खेलता हूँ और सब को बताता हूँ कि मुझे यह कैसे लगे यह उसका जौब होता है बिली को बहुत यह अच्छा लगता है कि ऐसा भी जौब कितना अच्छा है नेक सीन में सुजन और पॉल अपने अपार्मेंट में होते है और वो डिसकस कर रहे होते है कि यह जौश कहां से आया है पॉल बोलता है कि मैंने बहुत जगा ढूणने की उस वो एक new toy भी try करने वाले होते है यह एक building होती है जो robot में convert हो जाती है पॉल meeting खत्ब होने के बाद बोलता है कि कि किसी को कुछ question हो तो वो पूछ सकता है जौश बोलता है कि यह कैसा toy है मुझे यह समझ में नहीं आया पॉल को question समझ में नहीं आता तो जौश बोलता है कि यह बग में transform हो गया तो यह बहुत ही अच्छा हो सकता है सबको यह idea बहुत ही अच्छी लगती है Macmillan को भी यह idea पसनाती है पॉल यह सब personally लेता है उसका toy reject हो जाता है इसलिए वो बहुत ही hurt हो जाता है सुजन से वो यह सब बात करता है फिर जौश और बिली अपने लिए apartment दे जौश अपने mother को letter लिखता है वो उस letter में लिखता है कि मैं बहुत मजे कर रहा हूँ मैं बहुत ही जाता हूँ मैं ठीक हूँ इस letter में वो लिख रहा होता है नेक सिन में जौश को party में जाना होता है तो बिली और वो suit की shopping में आते जब वो उस shop में आते तो उसके owner को हैरान क पसन आता है, वो सुट पहन कर ही वो पार्टी में आ जाता है, जब वो आता है तब सब उस पर हसने लगते हैं, इस पार्टी में सुजन और पॉल होते हैं, पॉल हमेशा बिजनेस के बाती करता रहता है, इसलिए सुजन उसके डेबल से उठकर चली जाती है, फिर वो मैकमिलन से business के बात करना चाहती है और Macmillan उसे बोलते है कि एक party है तुम्हें drinks लेने चाहिए तुम्हें enjoy करना चाहिए Josh नई नई चीजे सब try कर रहा होता है अलग-अलग चीजे वो खा रहा होता है फिर Suzanne आकर उसे बात करना चाहती है वो बोलती है यह बहुत बोरिंग पार्टी है हर party में सेमी बाते सब करते रहते और हमेशा एकी बाते होती रहती है Josh को वहाँ का खाना पसंद नहीं आ रहा होता फिर Suzanne उसे बोलती है कि चलो हम अब बाहर जाते है कमपनी के कार में बैठते है Suzanne बोल रही होती है कि office में हम किसी को भी जान नहीं सकते अच्चे से तुमें उसे जानना होगा तो तुमें date पर वेगरा ही जाना पड़ता है Josh पर उसकी बाते वेगरा नहीं सुन रहा होता वो गाड़ी सही खेल रहा होता है गाड़ी की windows को हाथ लगाता है locks वो उपर नीचे करता है फिर वो गाड़ी के रूप से बाहर देखने के लिए खड़ा हो जाता है Susan को भी उपर बुलाता है वो Susan को बोलता है कि ये मेरी apartment थी Susan और वो फिर उसके घर आ जाते है Susan उसे बोलती है कि इतनी जल्दी मुझे तुम्हारे साथ नहीं सोना चाहिए Josh को पता नहीं चलता है कि ये क्या बोल रही है और उसे वो अंदर invite करता है Susan अंदर आकर जब देखती है तो उसे उसका घर बहुत ही अजिब लगता है वो आट टैंपूलन भी होती है उसे देखकर वो excited होती है पर वो वो खेलना नहीं चाहती फिर Josh उसे बोलता है कि तुम्हें इस पर चड़ना चाहिए तो इम बहुत ही मज़ाएगा Josh उसके shoes वगरा निकालता है और फिर उसे jump करना सिखाता है फिर वो रात में games खेलते है जब वो सोने जाते है तो उनका एक proper bed नहीं होता Josh आता है और उपर जाकर सो जाता है उनके बीच रात में कुछ भी नहीं होता नेक्स दिन Susan और Paul गार में होते है पॉल फिर से अपने business के बाते कर रहा होता है तो Susan फिर गाड़ी से खेलने लग जाती है वो रेडियो चेंज करती है पर पॉल उसे बोलता है कि ऐसे बच्चों जैसा क्यों कर रहे हो Susan के चेहरे पर smile आ जाती है पॉल को समझ में नहीं आता कि Josh कैसा है तो इसलिए वो उसे game खेलने के लिए invite करता है पॉल उसे games के सब term सिखाता है और जब वो खिलने लग जाते है तो Josh जीटने लग जाता है फिर पॉल cheating करने लग जाता है Josh और पॉल की फिर लड़ाई हो जाती है पॉल उसे punch कर देता है Josh के नाक से खुन आ रहा होता है तो Susan उसे taint कर रहे होती है वो उसे बोलती है कि Paul तुम से डरता है इसलिए वो ऐसा करता है Josh उसे बोलता है कि तुम भी उसके साथ ही काम करती हो उसके जैसा ही तुम काम करती हो पर तुम की इतनी अच्छी हो Susan फिर उसे किस करती है रात में Josh उसके boss के साथ बेटा हुआ होता है उसके Josh एक report पर काम कर रहे होते हैं इनकी problem यह होती है कि 13 साल के बच्चे को कैसे वो अपनी toys sell कर पाए वो बोलते है कि 13 साल के लड़के को सिर्फ 13 साल की लड़की चाहिए होती है उसे toys में interest नहीं होता उसे अब realize होता है कि जिस age में वो अब आ चुका है बड़ा हो चुका है तो इस age की ही Susan है इसकी अब वो girlfriend हो सकती है यह इसको realize होता है नेक्स दिन Josh का बड़े होता है तो Billy उसे एक restaurant में लेकर जाता है Billy को पूरा दिन उसके साथ spend करना होता है पर Josh बोलता है कि मुझे कुछ लोगों से मिलना है मैं तुम्हें call करूंगा यह बोलकर Josh वहाँ से चला जाता है फिर Josh Susan के पास आता है Susan के apartment में आकर वो बैठता है पर वो बोर हो रहा होता है इसलिए वो फिर एक fair में जाते है वहाँ वो बहुत ही मज़े करते है रोलर कोस्टर पर जाते है डांस फ्लोर भी होता है वहाँ जाकर वो डांस करते है Susan बोलती है कि मैं तुमारे जैसे आदमी को कभी नहीं मिली मैं जिन भी लोगों को डेट करती हूँ उनके पास शुपानी के लिए बहुत कुछ होता है तुम मुझसे कुछ भी नहीं चिपाते फिर जॉश उसे किस करता है फिर वो उसे अपने अपार्मेंट में लेकर आती है और वो दोने इंटीमेट हो जाते है नेक्स दिन जब वो ऑफिस में आता है तो बहुत ही खोश होता है सुजन उसके एक फ्रेंड के डिनर होता है वहाँ भी लेकर आती है सुजन की फ्रेंड की फैमिली होती है उसका एक बच्चा भी होता है और उसे अलजेबरा में प्रॉलम आ रहा होता है Josh का algebra अच्छा होता है तो उसे help करता है Susan की friend उसे बोलती है कि तुम्हारा boyfriend बहुत ही अच्छा है Next scene में हमें दिखता है कि Billy के पास up list आ चुकी है जो New York में सब fairs है यानि कि अब उसे वो zholop machine मिल जाएगी Next scene में Josh एक book stand पर होता है वहाँ उसे दिखता है कि 13 साल के जो बच्चे होते हैं उन्हें comics में बहुत ही interest होता है उसे फिर idea आता है कि अगर हम एक digital comics बना सके तो बहुत ही बढ़िया हो सकता है वो Susan को यह idea समझाता है वो बोलता है कि हम comics में जो characters है उनकी choices हम बच्चों को दे सकते हैं यानि कि बच्चे choices करेंगे और उस तरह से storyline बदल जाएगी हम अलग-अलग disc से बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं Susan को भी यह idea अच्छा लगता है Susan को उसकी और Josh की relationship कहा जा रही है यह पता करना होता है तो Josh से पूछती है Josh को यह समझ में नहीं आता तो Susan उसे पुछती है कि मैं तुमारी लिए क्या हूँ Josh फिर उसे playfully मारता है और उसके साथ कुष्टी करने लग जाता है Billy Josh को call करने की कोशिश करता है पर Josh उसके idea में बहुत ही busy होता है तो Billy उसको call नहीं कर पाता Billy उससे बात नहीं कर पाता वो late night भी काम कर रहे होते है तो Susan उसके boss से मिलती है उसका boss उसे बोलता है कि तुम मुझे अब बहुत ही खुश लग रही हो मैं तुमारे दोनों के लिए happy हूँ यानि कि Josh और उसकी जो जोड़ी होती है वो देखकर उसके boss को बहुत ही अच्छा लग रहा होता है फिबिली frustrated होकर Josh के office में आ जाता है वो बोलता है कि मुझे सब list मिल चुकी है तो मैं सिर्फ अब call करना है और तुमें पता चल जाएगा कि तुमारा Zolop machine कहा है Josh बोलता है मैं बहुती काम में हूँ और उनकी वहाँ fight हो जाती है बिली बोलता है कि मैं तुम से थ्री मन से बढ़ा हूँ और ये बोलकर फिर वो वहाँ से चला जाता है बिली रात में जब घर आता है तो Josh से वो जो जिस radio phone से बात करता था उस phone से एक आवाज आती है वो दोना neighbor से होते है तो वो देखता है कि Josh की mother उस radio को देख रही होती है Josh की mother से वो फिर वो बात करता है Josh की mother उसे बोलती है कि उसका birthday था मैंने उसके लिए गिफ्ट भी लाया था वो गिफ्ट वो बिली को दिखाती है वो उसे बोलती है कि जब तक Josh नहीं आ जाता तब तक तुमें इसे खेलना है तो तुम खेल सकती हो पर बिली उसे रख देता है और बोलता है कि मैं इसे नहीं रख सकता Josh थोड़े ही दिन में घर वापस आ जाएगा Josh बहुत ही काम करकर रात में ठक जाता है और फिर से अपना वीडियो गेम खेलता है यह वही वीडियो गेम होता है जो हमें वो मूवी के पहले में खेलते हुए दिखाता फिर वो फिर से अपने टाउन में जाकर सब विजिट करता है उपने फ्रेंड्स देखता है अपना नेबर होड देखता है और फिर उसे फिर से वापस जाना होता है फिर वो घर आकर सुसेन से बात करता है वो सुसेन को बोलता है कि मुझे घर जाना है मेरी अलग लाइफ है और मुझे वहाँ वापस जाना है सुसेन बोलती है मुझे लगा ही था कि कुछ तो गड़बड़े तुम्हें इतने अच्छे होई नहीं सकते तुम्हारी फैमिली है और तुम्हें वहाँ जाना है न जोज बोलता है कि मैं 13 साल का एक छोटा बच्चा हूँ सुजन को लगता है कि ये कपिंट मेंट से डर रहा है इसलिए ये सब बोल रहा है वो उसे समझाने की कोशिश करता है वो बोलता है जोलॉप मशीन थी और इसमें मैंने एक वीश की थी इसलिए मैं छोटा बन गया था सुजन को ये कुछ भी बिलिव नहीं होता है और वो सोने चली जाती है जब नेक्स दिन वो उटती है तो वो जोश के pocket check करती है उससे जोलॉप मशीन से तुमारी वीश grant हो गई है एसा जो cheat निकलती है वो वह देखती है वो फिर सब चीज़े सोचने लगती है जोश का apartment, जोश का रहना जोश की सब बाते ये सब वो फिर से recall करने लग जाती है उसे थोड़ा थोड़ा believe होने लग जाता है बिली के पास सब fares की list होती है और उनके numbers भी होती है तो बिली सब को call करता है और उनसे पुछता है कि क्या उनके पास जोलॉप machine है और उसे पता चल जाता है कि कहा वो machine रखी हुई होती है फिर वो Josh के पास आता है और उसे वो address दे कर चला जाता है वो उससे कोज भी बात नहीं करता Josh की अब meeting हो रही होती है जो comic book का idea होता है वो सब को बता रहा होता है सब को idea पसन आता है पर Paul को वो idea पसन नहीं आता Josh अपना idea बता कर उस meeting से निकल जाता है सुजैन भी उसके पीछे भागती है बिली उसके office के नीचे ही होता है पर Josh एक taxi लेकर आगे चला जाता है उसे उसकी taxi देखती है वो उसे आवाज देने के कोशिश करता है पर वो उसे देनी पाता फिर सुजैन देखती है कि बिली जोश को जानता है तो बिली से बुझती है कि जोश कहा गया है बिली उसे उसका पता देता है फिर वो उस fare में आती है ये day होता है तो वो fare चालू नहीं होती बिली फिर उस machine के पास जाता है और अपनी wish पूरी कर लेता है सुजैन फिर वहाँ आती है और उस card को देखती है जोश फिर उससे बात करता है और बोलता है कि मेरे पास million reason है कि मैं अपनी old life में वापच चला जाओ पर मुझे रहने के लिए एकी reason है वो तुम हो और मैं यहां नहीं रुख सकता मुझे अपनी old life में फिर से वापच जाना चाहिए वो उसे बोलता है कि तुम भी मेरे साथ आ सकती हो पर वो उसे बोलती है कि मैं पहली बार भी छोटी race चुकी हूँ उसे अपना बच्पन अच्छा नहीं लगता वो जोश से अपनी age पुछती है जोश बोलता है कि मैं 13 साल का हूँ सुजैन फिर उसे बोलती है कि और 10 साल में हम फिर से मिल सकते है अगर destiny ने चाहा तो हम फिर से एक हो जाएंगे फिर वो उसे अपने घर drop कर देती है सुजैन उसे बोलती है कि तुम मुझे याद भी नहीं करोगे जोश बोलता है कि मैं तुम्हें कभी नहीं बुलूँगा फिर वो गाड़ी से उतरता है अपनी घर की तरफ चलने लग जाता है तभी उसके कपड़े बड़े होने लग जाते है और वो छोटा हो जाता है फिर से वो अपने 13 साल के रूप में वापस आ जाता है वो सुजैन को बाई करता है और घर में चला जाता है घर से हमें आवाज आती है कि उसकी मदर उसको देखकर बहुत ही खुश है फिर नेक्स दिन जोश और बिली हम फिर से एक साथ खिलते हुए दिखते यही यह मूवी खतम हो जाती है